नाश्कार वियर्स यूर्ड ड्रेल्मेंट गाइड हाजिर एक बहुत ही नई इन्फर्मेशन के साथ और इट इस रिवील ड्यूरिंग ड्रेल्मेंट डिसकेशन ओनली की हम कितनी दूर तक और कहां तक रूल जानते हैं सेवल इंगिनिरिंग साइड वाले जितने भी हमारे ऑफिशल्स हैं हमें कमर्शियल रूल भी जानने पड़ते हैं वी नीड तो नौ ऑपरेटिंग रूल्स कमर्शियल रूल्स आवर उन सब्जेक्ट मेकनिकल इंगिनिरिंग अश्वल अधर्वाइस सर्वाइबल इस देश्ट डिलमन समयर नौ रूलौ आर्थनौ नौ रूल्स नौ लजू झाट्च के कम तो नेर चूंच तो निर चंकूंजियल नौ फ़रे भी मुपर लोड़ इंग एंगिन पुर लोड़ लोडिग और रूल्सानले नौ तो पतिस्फ चैंगे यह लिए निएएब और पर लोड़िंग और सो अन्मेनी अवर फिल्ड ओफिशल्स आर इस्टिल आनवेर विकॉस अंटिन और अनलस्यू कम अक्रॉस अनी प्रॉब्लम हम सलुशन के लिए जाते नहीं है तो देनाई थॉट कि नहीं इसके बारे में जो भी इंस्ट्रेक्शन हैं रेलवे बोट की जो भी सरुक्लिर्स हैं I should share जिनको पता है fine they can guide me as else if I am somewhere wrong and जिनको नहीं मालूम है तो this is a very nice piece of information for them to keep a record of it and use it in case of developments to at least be clear of whether this aspect is contributory or not तो हमें हर एक पहलू से गुजरना पड़ता है हर एक कुछ भी कह लो तो we need to you know go systematically with a approach to see at least what could be the possible cause of the derailment आये इस sheet में देखते हैं के हमें क्या मिला और हमने किस तरह से this accident को approach किया so that we get certain clues about the nature and the probable cause of derailment in this slide I have tried to show and discuss the rules for loading commodity in railway wagons as it's a potential danger if suspension system is also weak and the loading is also improper then certainly there is a very good combination of you know uh uneven uh unloading and that causing to unloading and offloading of the wheel set so it's a very short video just I wanted to you know circulate that circular so that it reaches down the field level down the field level जो भी इसको यूज करें जिनको भी कभी कभी कभार यार्ड में ड्रेल्मेंट होने से कोई प्रॉब्लम आती है तो दे कन आल्सो लुक आन्टो दिस आस्पेक्ट as well before arriving at any conclusion या भी एक रिसे डिरेल्मेंट की फोटोग्राफ से नौर्दन रिजन में गिरा ही है और दे वा फोर वागंस which had derailed so these are few pictures of it and you know on seeing this how we should proceed towards arriving at a conclusion कहलो या मतलब near conclusion कहलो so we need to go step by step so the moment I got the information I told them simply one thing don't be you know scared of इसको आराम से रिरेल होने दो रिरेल होने के बाद आप इसका हर वागं का buffer height लीजिए in loaded condition see there is always an opposition कि हम unload करके लेंगे कहां लिखा है देखा मैं थोड़ा थोड़ा आपको you know counter करना भी सिखा देता हूं क्योंकि सारी जिंदगी तो मैं जगड़े करता है तो अपने को because it derailed in loaded condition so that column and that particular performer pages are very clear उसमें ऐसा कुछ नहीं लिखा है रिरेल्मेंट के बाद आप उसको एक straight track पर कहीं भी रख करके उसका buffer height लीजिए तो जैसे इसका लिया तो मुझे दो तीन गाड़ी का जो है 1030 के नीचे उन्होंने बताया तो मैंने का अपना काम बन गया या अब काम कैसे बना काम ऐसे बना कि एनिधिंग बिलोव 1030 falls under rejection वाइट चेप्टर फॉर और यह सीए बिकाज इस गुड़ सो पार्ट त्री अब यह दो चीजें बताता है लो बफर हाइट एक अपका लोड अगर जादा है तो वो कम होगा आपका वील्ड आया कम है तो बफर हाइट लोगा और थर्ड अगर suspension system is weak that also causes low buffer height तो यह तीन चीज़े मैंने आपको बता ही है वन कि लोडिंग कि सेकेंड कि विल्ड आया थर्ड कि suspension तो हमको तीन चीज़ें इसको देखनी होती है और कभी-कभी हमारे अब आप विचल्स गलती के कर जाते हैं सर्व तो लोडिं मैं देते निया मेजरमेंट अरे देते निया का मतलब क्या हुआ वही यह वही यह वही यह वाई यह वाई देते निया का मतलब क्या हुआ हूए यह वही यह वही यह वही दिस वेर the safety department comes into picture and it's their role to get the weapon measurements and the track measurements done so safety department also have their own obligations towards investigation of drillments and at accident site well these are the pictures I just obtained from there and uh there are three four things which we need to know about it so this is only one view so we need all the four doors views and we need to climb up also perhaps if we want good results we need to take a trouble so hume bhi thodi si kooshis to karni padaygi well aga chalte hai this is another case where i had you know uh been to accident site i was asked to assist them so this is a loading of cement that was of your fertilizer and this is cement and see the way this wagon has been loaded this had also derived and with the same clue what is that clue you first check the buffer height you will get to know and it was even less than a meter it was somewhere 995 so the buffer height is the pulse of a wagon suspension system and the load third one wheel diameter but wo rarely milta hai so ishtara se agar loading hogi to they are susceptible to derailments so we need to be very particular in preserving and recording the clues well this is the pattern of loading and this shows for loading of cement so the height is one nine six zero here max okay and from top it is one zero two zero vacant or empty here it defines how lengthwise we have to stack the cement bags eight one two three four five six seven eight then here two and one like this way as is shown and then in the door area we have one two three four five and here one two three four like this way so this is the pattern and in the mid portion again it is one two three four lengthwise and then this way widthwise it's eight this is the pattern which is shown and see a very nice thing over here the number of cement bags is 1416 so it makes 70.8 tons of payload so this is for cement for bch and l organs again this is for fertilizer so now for fertilizer the bags are 1160 just see the difference it's 1160 and again the height here is 1960 it's the same height and however the total number of bags in both the cases in cement it's 1416 and in case of fertilizer urea so this is 1160 bags so this count is also most important whether or nobody knows so we have to verify so this is uh you know loading diagram for food grain rice and here we have another diagram of again fertilizer which is dap and npfk sorry npkf well so here again the number of bags vary so we have 1240 bags if it is food grain and for fertilizer dap npkf it's somewhere around 1400 bags so even the fertilizer bags are different so this is how we verify the contents of a wagon in case of derailments and we should have at least basic knowledge of cause of derailment how to approach towards a particular derailment and always i say and i get 100 percent correct results if we measure the buffer right after the treatment in loaded conditions we can sneak into the cause and sneak into the cause and then when i just peep on to the springs and then i get to know that this is what i try to share with all of you तो वेल इन केसिज में हमने क्या करना है मेजर दी बफर राइट इन लोड़ेट कंडिशन आज वेल अफर अन लोड़ इंड दिफरेंस बफर राइट आज आज आलवेश इस अनिशियल चेक अन द लोड़ इंड शस्पंस इंड सिस्टम पेटर इस गिप्स ये ग्या Cosm पेटी चेक्पिर एगimar आज एंड जस्टम आजस्तम लोड़ूच इभणा में भी ऑन उन इन सभ्णतिन औili ले माश वे हो चलिव आप। लोड़ीव जेव किthey स्टमघंन ठ्रदैंप्या सिस्टम होलडिए अप्सिक ree та वू steeds वी और इन सब्सक्राइब का मामला है किया किया नहीं किया बाभु आया दर्वाजा बंद किया सील मारा चल दिया so that loading pattern gives again a very nice clue whether it is in accordance or not with the loading pattern different for grains fertilizer cmat etc then verify the number of bags loaded so for each type of commodity a food grain fertilizer for cement there are specified total number of bags to be loaded in relation to the carrying capacity of the wagon right then we have the deflected height of spring to be checked abhi is case may be chuti hui है लिया ही नहीं तो मैंने अभी फिर बूला है कि भाई दुबारा लो इसको deflected height तो लीजे और अगर buffer height ली है तो that should be jointly signed in case of it is loaded उसको joint signature होने चीह है मैंने और मैंने बताया है कि इसको भी आप रिकॉर्ड करवाने की कोशिश करें और ऐसा कुछ नहीं है और ऐसा कुछ नहीं है नहीं असपर रिलेव बोर्स चर्कुलर जो 2019 में दिया गया है एक्सिदेंट परफार्मा को रिवीजन वाला केस लेटर उसकी guideline का पैरा 6 & 7 उसमें clearly लिखा है Anquiry Committee has got full authority to take any additional measurements required I don't know why our people are not exercising using that line of the guidelines so well I tried to explain whatever best I could for these type of accidents so what we have we have a loading pattern prescribed for each type of community and we have to go by that देखिये सबसे अच्छी बात क्या है if we go as per the papers nobody can stop us तो मैं जितनी भी चीजें आपको बताता हूं पहले उसका backup data लेता हूं फिर मैं आपको in the form of videos बना के दिखाता हूं मैंने उसका link share कर दूंगा description में you can take that circular with you for your guidance well viewers thanks a lot for watching giving me this much of time from your busy schedule do keep watching and itni मेहनत के बाद एक लाइक तो बनता है do like it do share it amongst your colleagues and down the line officials and please do subscribe my channel ultimately it is not my channel it's a channel made for you thank you once again Namaskar stay blessed to see you in the next video